टीवी के इस पॉप्यूलर आक्टर ने कोविट को दी इमाद हॉस्पिटल से मिला आक्टर को डिस्चार्ज सोशल मीडिया पर लिखा इमोशनल पोस्ट तो कौन है ये आक्टर और क्या है पूरी खबर आईए जानते हैं आए दिन हम कई सारे सिलप्स की कोविट 19 पॉस्टिव होने की खबर सुनते रहते हैं पर अब हम लेके आए हैं आपके लिए गुड नियूस आक्टर मोहित रहना ने कोविट 19 को माद दे दी है जी हां कुछ दिन पहले जहां हमने आपको ये खबर दी थी कि मोहित की तब्यद कोविट की वजह से बिगडी है और उन्हें हॉस्पिटल में एटमिट होना पड़ा था वही अब उन्हें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिल गया है अपने सोशिल मीडिया हैंडल पर मोहित ने काफ़ी एमोशनल पोस्ट लिख अपने फैंस को मोटिवेटेड रहने का होसला दिया मोहित ने लिखा एप्रिल का महिना भारी मन के साथ खत्म हुआ मुस्कुराहट, कुरुग्यता, यादी, सबक, धेर्य और संकल्ब दो स्कूल के दोस्तों को खो दिया दो कॉलेज के दोस्त, एक आटो मुबाल इंडस्ट्री का पूर विसह कर्मी एक विस्तारित परिवार के सदस्य और एक पिता समान व्यक्ति को भी खो दिया ये मेरा व्यक्तिगत सबसे लंबा अस्पताल प्रवास रहा मैं मेदानता लखनव इंटरनल मेडिसिन टीम का धनेवाद भी नहीं कर सकता जो इन दिनों ने स्वार्त रूप से 24 गंटे काम करते हैं पेपी केट्स के बीछे चिपी मुसकान के साथ भगवान उनका भला करे बुझ भुकम 2001, कुछ प्राकृतिक आपदाई 26-11 और अब कोविट जैसे नरसहार का व्यक्तिकत रूप से साक्षी होने के बाद मुझे एक एहसास हुआ है जिसे मैं उन सभी लोगों के साथ साज़ा करना चाहता हूँ जो कमरे की छट या खिड़की को देख रहे हैं और सोच रहे हैं हम ही क्यों अपनी खुद की राक से उठानी के लिए एक फिनिक्स को सबसे पहले जलना चाहिए हम सभी के पास 86 अरब निूरॉन्स हैं जो हमारे बेतर शक्ति को भर कर जागरत करते हैं जागो मेरे दोस्तों एक ऐसा कल होगा जो आपका आज होगा और उसी शन आपको खुद पर गर्व होगा बस धमजाओ लव एमार मोहित ने अपने इस पोस्ट से अपने फैंस को बहत एमोशनल कर दिया है क्या कहना है आपका इस खबर को ली कर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में and also do like, follow and subscribe to Tele Masala on Facebook, Instagram and YouTube